नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं पनियाल स्टडी और आजम डिस्कस कने वाले हैं पेपर शास्त्री का ये पेपर हुआ है 20 दिसंबर 2020 को हम इसका जीकी पोर्शन डिस्कस करेंगे तो फर्स्ट क्वेस्टन है जन्गन्ना 2011 के अनुसार हिमान्च प्रेश की कुल जनसंख मुख्य सचीव थे तो इसका राइड आन्सर है केल मेहता ओप्चन राइड आण्सर है नेक्स्ट क्वेशन है, हिमान्चा प्रदेश का सबसे लंबा पुल है, तो इसका राइट आंसर है, यमुना पुल, पॉंटा साहिप, ओप्शन ए, इसका राइट आंसर है, नेक्स्ट क्वेशन है, रांगची गालू परवत दर्रा, हिमान्चा प्रदेश के किस जिली में विश्ध का राइट आंसर में व सिहीं होता है तक पर आंसर में इसकी इसार स्थित बाइंप हिमाने व स्थिती ही तो इसका right answer है option A सूनी इसका right answer है next question है कुटलेहर राजसी राज्य का अंतिम शाशक था इसका right answer है ब्रिज मोहन पाल option A इसका right answer है next question है भुंदला महल हिमान एक प्रसिद एतिहासिक महल हिमान जब देश की किस थान पस्तित है इसका right answer है के लॉंग option A इसका right answer है next question है नेमन मैंसी किसने तेरा सो पैंसर टीस्वी में जवाला मुखी मंदिर को लूटा इसका right answer है option D इन मैंसी कोई नहीं next है चमीरा थर्ड जल्वीदियोत पर योजना की कारेकारी इकाई कौन सी है तो इसका right answer है NHBC option A next है हिमानचपदेश के इन्रियो विश्वी जाले की सापना किस वर्ष में हुई तो इसका right answer है 2009 में option C इसका right answer है next question है रोहतांग सुरंग परियोजना के पूर्ण होने के भश्षात मैनाली और लेके बीच कितनी दूरी कम हो जाएगी तो इसका right answer है 48 km option ही इसका right answer है next है नीमन में सी कौन सा हिमानचपदेश में पूर्षो द्वारा किया जाने वाला मार्शल नृत्या है तो इसका right answer है यह सबी यानि की खरैत उस्गजामा जग घेबरिका option D इसका right answer है next question है पुराग मिला ही मानचपदेश में किस थान पर मनाया जाता है इसका right answer है कोटखई option है next question है next reasoning के question है तो मैं इनके answer बताऊगी 105 का right answer है option A 106 का right answer है option B 8312436 option B इसका right answer है next question है 107 तो 107 का right answer है option D 41 और 108 का right answer है option A 5 question आप देख लिएजिएगा answer answer मैं बता देती हूँ next है 109 का right answer है option A उतर 1010 चलो यह current का question है किस भारतियों मूल की नर्स को हाल ही में COVID-19 सेवाँ के लिए Singapore Presidious Award से समानिक क्या गया है तो इसका right answer है option A कलान नारायना सामी option A इसका right answer है next question है किस संगठन ने खाल ही में भारत में युवा इंडिया नामक सहयोग सापीत किया तो इसका right answer है Unicef option B इसका right answer है next question है जॉन लेविस जिनका हाल ही में निदन हुआ किस देश के नागरिक अधिकार आंदोलन से संबंदी थे तो इसका right answer है option A US से इसका right answer है next question है किस payment application company ने हाल ही में भारत का सर्व प्रतरम number ने सकार्ड प्रारम किया है तो इसका right answer है वैंपे option B इसका right answer है next question है एन राम के पश्चाथ हाल ही में किसी हिंदो ग्रूप का chair पर सन्युक्त किया गया है तो इसका right answer है option D मालीनी पर्थ सार्थी option D इसका right answer है next है साथवाहन रजवन्ष का महानतम शाशक था तो इसका right answer है option B गौतमीपुत शतकर्नी option B इसका right answer है next question है किस दिल्ली सुल्तान ने तुगलकाबाद शहर का निर्मान किया तो इसका right answer है option A ग्यासुदीन तुगलक option इसका right answer है next है नीमन मैसिक कौन अकबर की दरबार की नौरतनों में नहीं थे तो इसका right answer है अमीर कुचरो option C इसका right answer है next question है किस वोइस वोइस की काल की दोरान 1865 में कलकता, बंबी और मदरास उच्छ नियालेओ की स्थापना की गई तो इसका right answer है option C लॉर्ड जॉन लॉरेंस option C इसका right answer है next है बाल गंगा थर्टिलक द्वारा होम रूल आंदोलन की स्वश में परारम किया गया था इसका right answer है option D नेक्स्ट है कौन सा संगहंतम ग्रह है तो इसका right answer है option C पृत्वी इसका right answer है next है कौन सी प्रात्मिक चटान की एहलाती है इसका right answer है आगनी चटान option है इसका right answer है next है नीमन में सी कौन सी सबसी निचली वायमंडलिया परत है तो इसका right answer है क्षोमंडल option D इसका right answer है next है कौन सी तम्मिलाडू की सबसी उंची चोटी है तो इसका right answer है डोडा बेटा option D इसका right answer है next है खल्दिया आयल रिफाइनरी किस भार्तिय राजय में स्थित है इसका right answer है option C पश्चिम बेंगॉल में next question है भार्तिय सम्मिधान का कौन सा भाग अनुसूचित और जन्जातिय क्षित्रों से संबंदित है तो इसका right answer है option A भाग दस इसका right answer है next है कौन सा एक सम्मिधानी निकायन नहीं है तो इसका right answer है N, I, T, I, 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 Y, O option D इसका right answer है next question है संसद की उपरी सदन कौन सा है तो इसका right answer है राज्यसभा option C इसका right answer है next है कौन सा नेत्रदोष द्वीफोक सी लेंस का प्रियो करके दूर किया जा सकता है तो इसका right answer option A दूर दृष्टी दोष option इसका right answer है next है जर्मन सिल्वर किसकी मिश्रुदातू है तो इसका राइट आंसर है Option D, Copper, Zink और निकल Option D, इसका राइट आंसर है Next है, मानुश्री का सबसे बड़ा अंग कौन सा है तो इसका राइट आंसर है, Option B, YAKRIT इसका राइट आंसर है Next है, कौन सा एक अप्तिक्षकर का उद्धारन है तो इसका राइट आंसर है मनुश्री जनकर, Option C, इसका राइट आंसर है Next question है, अन्टोनिम ओफ, एकम, प्लाइस इस तो इसका राइट आंसर है Option D, अपॉननेंट Option D, इसका राइट आंसर है Next question है, one word substitution for a person who snakes in to our countries तो इसका राइट आंसर है, Option A, इसका राइट आंसर है Next question है, I am filling blank, but today इसका राइट आंसर है, Option C, 4D, इसका राइट आंसर है Next question है, meaning of the idiom to give up the host is तो इसका राइट आंसर है, option H, to die नेक्स्टीast है, जलज कॉन सा सब्ध है, तो इसका राइट अंसर है ऑप्षिन सी यारणी रोड़ी शब्ध, आप्षिन सी गठाइट answer है, नेक्स्टी प्रातर काल में उपसर्ग है तो प्रातर काल में उपसर्ग है प्रातर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है नेक्स्ट है खाल खींच कर गहुसा माना मुहावरे का अर्थ है बहुत माना ऑप्शन इसका राइट आंसर है नेक्स्ट वेशन है प्रमुक का विलोम शब्द है तो जिकी को क्वाशन थे जो हमने इस वीडियो में डिसकस किये तो आज की इस वीडियो में फिलाल इतना ही थैंक यू सो मच